नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 30 नवंबर 2022 बुधवार का दिन है और अगहन मास के शुक्ल पक्ष आज सप्तमी तिथि और नक्षत्र आज धनिष्ठा। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। सूर्य उदय होगा सुबह छः बजकर अट्ठाईस मिनट पे। चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है आज के दिन कुंभ राशि पे, जो कि पूरे दिन रात्रि भ्रमण करेंगे। आज का जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा शाम चार बजकर बत्तीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, और ये प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों, आज बड़ा खतरा, यानी कि आज आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। आज आपको गाड़ी वाहन चलाते समय बहुत ही सावधानी बरतने की ज़रूरत है। किसी भी कार्य को करते समय यानी कि महत्वपूर्ण ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अगर आप यात्रा करते हैं तो अपनी कीमती चीज़ की देखरेख करें, किसी से आज वाद विवाद ना करें और ख़ासकर आज लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखें। कन्या राशि को आज के दिन थोड़ा सा भारी है, आज आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। साथ ही साथ किसी अजनबी पर भरोसा ना करें, किसी भी अनजान व्यक्ति पर आज भरोसा ना करें और अनजान व्यक्ति को उधार पैसे रुपए वगैरह बिल्कुल ना दें। स्टाफ के साथ कन्या राशि को नोकझोंक होने की संभावना बन सकती है, किसी बात को लेकर विवाद की स्थिति बन सकती है। कार्यों में चली आ रही परेशानियां भी दूर हो सकती है। अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, लेकिन महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करने के लिए कुछ अच्छी योजनाओं का लाभ भी होना जरूरी है। व्यापार में वृद्धि चाहते हैं या फिर कोई ऐसे कार्य को पूरा करना चाहते हैं जिसमें आपको सफलता हो तो परिश्रम और मेहनत दोनों करनी पड़ेगी, क्योंकि आज के दिन थोड़ा सा भारी है। कन्या राशि को आज आपके शिक्षा के क्षेत्र में यानी कि कहा जाए तो उतार चढ़ाव बना रहेगा, लेकिन आज नौकरी में आज आपको जो आपके प्रमोशन थे रुके हैं और साथ ही बड़े अधिकारियों से किसी बात को लेकर नाराज़गी झेलनी पड़ सकती है, कहा सुनी झेलनी पड़ सकती है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। आपके जो करीबी रिश्तेदार हैं उनके साथ तालमेल बेहतर बना के चलने की आवश्यकता होगी। कार्यक्षेत्र को बेहतर से बेहतर बनाए रखने की ज़रूरत होगी और भागदौड़ भी बनी रहेगी। हालांकि जल्दबाजी में कोई निर्णय डिसीजन ना लें, जल्दबाजी में आकर कोई भी महत्वपूर्ण फैसला लेने से बचें। कन्या राशि को आज जमीन प्रॉपर्टी कहीं पर भी पैसे इन्वेस्ट ना करें और अगर आपने पहले से किया है तो फ़ायदा ज़रूर होगा। प्रॉपर्टी में अगर आपने पहले से इन्वेस्ट कर रखा है, जैसे कि आपने शेयर मार्केटिंग में ज़मीन प्रॉपर्टी में, तो आपको लाभ होगा, लेकिन नए सिरे से ना करें। आज किसी भी कार्य की शुरुआत ना करें।
आज कन्या राशि को कोई भी कार्य करते समय पहले तो यानी कि आपको भगवान यानी कि यानी कि इनका स्मरण करना है गणेश भगवान का, और साथ ही साथ आज स्मरण करना है भगवान विष्णु जी का, क्योंकि आज बुधवार का दिन भी है। तो आज आपको विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, गणेश स्तोत्र का पाठ करें, दिन की शुरुआत भगवान गणेश और भगवान विष्णु से करके करें तो आज आपको लाभ होगा। तो आज कन्या राशि को भाग दौड़ भी बने रहेगी, काफ़ी व्यस्त रहेंगे आज यानी कार्यों में, मानसिक चिंताएं भी होंगी, काम का प्रेशर रहेगा और काम के प्रेशर से थोड़ी थकान महसूस होगी तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी हो सकती है, स्वास्थ्य को लेकर चली आ रही दिक्कतें भी हो सकती है। अच्छे कार्यों में भी आपको कुछ यानी कि लाभ की स्थिति नहीं बनी रहेगी, लगातार आमदनी नहीं बनेगी, कुछ ऐसे कार्य भी पूरे नहीं होंगे जो काफ़ी समस्या अधूरे पड़े थे, पेंडिंग काम आसानी से पूरे होंगे। धन की स्थिति में और कारोबार की स्थिति में बेहतरीन अवसर प्राप्त होंगे और कुछ अच्छे कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, आय में वृद्धि होगी, कुछ अच्छे महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे। लगातार अगर कोई कार्य रुका हुआ था, पेंडिंग था, तो उसे भी पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति का लाभ होगा, कार्य में चली आ रही परेशानियां दूर होगी, साथ ही धन और व्यापार दोनों में वृद्धि होगी, कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होगी, अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी। कन्या राशि को बैंक बैलेंस बढ़ेगा, बैंक बैलेंस में अगर किसी प्रकार कोई दिक्कतें दूर होंगी, लेकिन आज बैंक से कोई लोन वगैरह रुक सकता है। लिखा पढ़ी के मामले में सतर्क और सावधानी दोनों बरतें। कन्या राशि को आज पार्टनर में काम करते हैं तो पारदर्शिता रखें और विश्वास के साथ आगे बढ़ें। आज किसी कार्य को नज़रअंदाज न करें और किसी अजनबी पर भरोसा न करें। अक्सर लोग आपको लालच देते हैं या फिर पैसे डबल करने का लालच दे तो बिल्कुल ना करें। लॉटरी सट्टा से दूरी बनाए रखें और इन्वेस्ट करने से बचें। पहले से अगर किया है तो ठीक है, लेकिन नए सिरे से ना करें। कन्या राशि को अगर आपके घर में आ, कोई विवाद चल रहा था, लड़ाई झगड़े, तो उसमें थोड़ी सी राहत मिलती नजर आएगी। थोड़ा सा सब्र से काम करना होगा। पति पत्नी के बीच नोकझोंक हालांकि थोड़ी बढ़ सकती है, लेकिन थोड़ा ध्यान देना होगा। गणेश भगवान और भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें तो सब ठीक हो जाएगा। कन्या राशि को आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इंस्टाग्राम jagendra mishra में जाकर फॉलो ज़रूर करिएगा, आप वहाँ से जुड़िए। दोस्तों कन्या राशि को एक और चीज़ है कि अगर आपने अभी तक कोई सफलता नहीं प्राप्त की है या कोई कार्य अगर अधूरा है तो उसे पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही कन्या राशि को आज मनचाही सफलता तो नहीं मिल सकती है, लेकिन परिश्रम जरूर करना पड़ेगा। भागदौड़ में बिजी रहेंगे। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर नोकझोंक, मतभेद की स्थिति बन सकती है। थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, सब्र से काम लेना होगा। जल्दबाजी में आकर होशो हवास खो ना बैठे, इस बात का भी ध्यान देना होगा। गाड़ी वाहन से बहुत ही ज़्यादा आपको सावधानी बरतनी है, चोट चपेट लग सकती है या फिर दुर्घटना हो सकती है, इसलिए आपको इन बातों पर विशेष रूप से ध्यान देने की ज़रूरत है। कन्या राशि को आज आपके दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन भी आएगा, कुछ अच्छे यानी कि परिवर्तन के योग बन रहे हैं, थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। कुछ ऐसे कार्य करें पूरा जिसे पूरा करने का प्रयास करेंगे। मनचाही सफलता अगर प्राप्त करना है तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा।
कार्य क्षेत्र को लेकर चली आ रही परेशानियाँ भी दूर होगी और अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी। कुछ व्यापारियों के लिए आज उलट फेर देखने को मिलेगा, महत्वपूर्ण सफलता मिलने से भी मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी है। प्रेम जीवन में भी आज तनाव की स्थिति बनी रहेगी, लड़ाई झगड़े वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, थोड़ा सा ध्यान दें। और लव पार्टनर को आज मनाते नजर आएंगे, किसी तीसरे पक्ष की वजह से आप दोनों के बीच में दूरियां भी बढ़ सकती है। शिक्षा में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना होगा। शिक्षा में अगर किसी प्रकार कोई संबंधित समस्याएं थी, परेशानियां थी, तो आज के दिन दूर करने का कोशिश करें। शिक्षा में उतार चढ़ाव जो बने थे, जो परेशानियां थी, उसे भी दूर करने का प्रयास करें। तो आज के दिन यानी कहा जाए तो भागदौड़ तो बनी रहेगी, लेकिन प्रयास भी जारी रहेगा। कामों पर आज आपका ध्यान रहेगा। और कन्या राशि को आज स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां थोड़ी सी आपको परेशान कर सकती है। एक तो चंद्रमा आपके छठे भाव पे गोचर कर रहे हैं और छठा भाव होता है रोग, ऋण, कर्ज, परेशानियों का, कई तरह की परेशानियों का, बीमारियों का, या फिर किसी भी लोग से धोखा खाने का। तो किसी आज व्यक्ति से धोखा भी मिल सकता है। और आज आपको जैसे कोई पुराने रोग है, ऋण, कर्ज है, ये परेशानी डाल सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा कन्या राशि को आप ध्यान दें। इसलिए हमने कहा कि आज बड़ा खतरा है, क्योंकि आज आपको सावधानी बरतनी है। आज आपको कुछ विशेष घटनाओं से सावधानी बरतने की ज़रूरत है। कन्या राशि को भागदौड़ के साथ साथ आप अपने कामों पर फोकस भी बनाए रखें, क्योंकि काम पर फोकस बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और किसी भी लोग पर भरोसा तो बिल्कुल ना करें, लेन देन ना करें। आज गाड़ी वाहन की खरीदारी भी ना करें। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर मैरून कलर और भाग्य साथी भर आपका तकरीबन यानी कि सिक्सटी एट परसेंट। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर करिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।